Hi guys, welcome back to the channel. आप में से बहुत लोग इंट्राडे ट्रेड करते हो जो मेरे को फॉलो करते हो, लेकिन एक ऐसा सेक्शन भी है जो रेगुलरली ऑफिस, कॉलेज और स्कूल जाते हैं, उनके लिए रेगुलरली इंट्राडे ट्रेड करना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इंट्राडे में बहुत टाइम देना पड़ता है सर सिस्टम को, दो तीन घंटे तो देना पड़ता है, तब जाके एक ढंग का सेटअप मिलता है आपको। I understand this clearly because मैं खुद ढाई साल जॉब के साथ ट्रेडिंग करता था, लेकिन मेरा सिचुएशन थोड़ा अलग था। तब तो पूरा कोविड चल रहा था सर, पूरा टाइम वर्क फ्रॉम होम था मेरा, तो मेरे को उतना प्रॉब्लम ही नहीं था। लेकिन अभी धीरे धीरे वर्क फ्रॉम होम कम हो रहा है, हाइब्रिड मॉडल हो गया है, नहीं तो बहुत लोग को काम पे जाना पड़ता है, तो रेगुलरली इंट्राडे ट्रेड करना पॉसिबल ही नहीं है सर, ऑनेस्टली बोल रहा हूँ। फोन में ट्रेड करना उतना पॉसिबल नहीं है, आपको उतना कॉन्सेंट्रेशन नहीं लगता है, आपको ढंग का एंट्री नहीं मिलता है, और आपको ही पता है ऑप्शन बैंक में एंट्री बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। और मेरे को बहुत सारे मेल भी आते हैं, बस swing trading के ऊपर वीडियो बनाओ, तो मैं कभी-कभी जब अच्छा अपॉर्चुनिटी दिखता है तब जाके आपको swing trading आइडियाज देता हूँ। हर बार मौका नहीं मिलता है, लेकिन जब भी मिलता है आप अच्छे से उसका फायदा उठा सकते हो। ना फॉर एग्जाम्पल मैं अपने फायर्स के अकाउंट में कुछ पेपर ट्रेड लेते रहता हूँ swing trading में। अब जैसे कि देख रहे हो, मैंने एक दो महीने पहले हिंदाल्को में ट्रेड लिया था, अभी ये one is to one achieve हो गया है, अभी मैं ट्रेल करते चल रहा हूँ। नेक्स्ट एग्जाम्पल है एस बी आई लाइफ का। एस बी आई लाइफ अभी ब्रेक इवन पे ही चल रहा है। सो कुछ ना कुछ कैपिटल आप अलोकेट कर सकते हो swing trading के लिए। मैं ये बात इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जब तक आप इंट्राडे में अच्छा नहीं हो जाते, आप swing trading करते रहो ना, थोड़ा थोड़ा पैसा कमाते रहो मार्केट से, and in the mean time आप सीख लो इंट्राडे। तो मैं इस मोटिव के साथ ये वीडियो डाल रहा हूँ। सो लेट्स स्टार्ट. पहला स्टॉक है एच डी एफ सी बैंक। अगर आप H D F C bank observe करोगे, आपको इधर एक पोल और फ्लैग पैटर्न दिखेगा। ये बन गया आपका पोल, ये बन गया आपका फ्लैग, और इसका ब्रेकआउट हो चुका है। आपको ये वाले डब्ल्यू पैटर्न में इधर जो एक ब्रेकआउट हुआ, आपको ट्रेड मिला होगा, लेकिन इधर एक प्रॉब्लम है सर, इधर आपका स्टॉप लॉस बहुत ज्यादा है, ये स्विंग के नीचे आपका स्टॉप लॉस है। Now is the perfect time to buy. मैं बोलता हूँ क्यों। अगर आप ऑब्जर्व करोगे, मार्केट पिछले तीन चार हफ्तों से यही रेंज में कंसोलिडेट कर रहा है और इतना अच्छा बुलिश क्लोजिंग दिया परसों। तो अगर आप इधर एंट्री लोगे, आपका स्टॉप लॉस कितना छोटा हो जाएगा सर, यहाँ हो जाएगा आपका stop loss. And one more thing, आप कौन सा भी दूसरा बैंक उठाओ, Kotak bank, ICICI bank, Axis bank, वो सब ऑल टाइम हाई टच करके बहुत टाइम हो गया है। लेकिन अगर आप एच डी एफ सी बैंक देखोगे, ये ट्वेंटी ट्वेंटी टू का हाई बीट नहीं कर पाया, इधर दो तीन बार आ चुका है। तो हम एक्सपेक्टेशन है कि ये ऑल टाइम हाई बनाएगा और इसकी वजह से Bank Nifty भी एक ऑल टाइम हाई देखने को मिलेगा आपको। So this is the best place to buy. तो आप इधर एंट्री ले सकते हो ये स्विंग के आसपास, और आपका स्टॉप लॉस इधर होना चाहिए, ये स्विंग के नीचे अराउंड फिफ्टीन फोर्टी लेवल्स के ऊपर। और आप इसको होल्ड करते चलो क्योंकि ये फंडामेंटली बहुत सही स्टॉक है और मेरे पोर्टफोलियो में दस पंद्रह स्टॉक पड़े हैं इसके। मैं आपको इधर स्क्रीनशॉट डाल देता हूँ, आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट स्टॉक है H D F C. Again similar pattern, market इधर ब्रेकआउट दिया डब्ल्यू पैटर्न से, तीन चार हफ्ते कंसोलिडेट किया और वापस एक फ्रेश ब्रेकआउट इधर। मैं आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके भी दिखा देता हूँ, ये देखिए।
Another flag and pole pattern. तो आप इधर एंट्री ले सकते हो और आपका स्टॉप लॉस ये स्विंग रहेगा around 25-40 levels. And just because मैंने ये स्टॉक्स दिए है एंड जस्ट बिकॉज ये फंडामेंटली अच्छे स्टॉक्स है, डजंट मीन आप अपना पूरा कैपिटल डालो इसमें। Position sizing is more important. मैं क्यों बोल रहा हूँ position sizing is very important? आप एस बी आई लाइफ का एग्जाम्पल देखो, अगर आप इधर ऑब्जर्व करोगे मार्केट मेरे ऑलमोस्ट स्टॉप लॉस हिट कर चुका है, but I am able to hold the position क्योंकि मेरा रिस्क डिफाइंड है, क्योंकि मेरा पोजीशन साइजिंग करेक्ट है। अगर मेरा पोजीशन साइजिंग बहुत ज्यादा होता, ऐसे ऐसे रेड कैंडल देख के मेरा हालत टाइट हो जाता, क्योंकि ये swing trading है, आपको बहुत पेशेंस की जरूरत है। ऐसे ना कि एक दिन में आपका टारगेट अचीव होगा, क्या पता एक हफ्ता लगे, दो हफ्ता लगे या तीन महीना भी लगे, but you have to wait with patience. और पेशेंस के साथ तभी बैठ सकते हो जब आपका पोजीशन साइजिंग सही है। सो आई होप इस वीडियो के थ्रू आप कुछ सीख पाए। Thank you for watching.